Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, NTA ने नीट application form में कैटेगरी चेंज करने के लिए फिर से एक बार करेक्शन विंडो ओपन किया है। इसमें जिन कैंडिडेट की कैटेगरी मिस्टेक से, गलती से दूसरी कैटेगरी हो गई है, जैसे कि कोई ओबीसी कैटेगरी का है, जनरल कैटेगरी हो गई है फॉर्म फिल करते समय, या फिर जनरल कैटेगरी का ओबीसी हो गई है, ईडब्ल्यूएस हो गई है, तो अभी उसमें आप करेक्शन कर सकते हैं, यानी कि कैटेगरी में करेक्शन कर सकते हैं। तो इसकी जो करेक्शन करने की लास्ट डेट है वो है सिक्सटीन्थ जून ट्वेंटी टू, यानी कि फोर्टीन्थ जून से ये स्टार्ट है और सिक्सटीन्थ जून ट्वेंटी टू रात नौ बजे तक आप सिर्फ कैटेगरी में चेंज कर सकते हैं। यानी कि जिन कैंडिडेट्स की कैटेगरी पहले उन्होंने ईडब्ल्यूएस या ओबीसी या कुछ भी फिल किया था, उनका सर्टिफिकेट नहीं बना है, उनको पता है कि उनकी कैटेगरी गलत हो गई है, तो उनको एक अपॉर्चुनिटी दी गई है कि वो अपनी कैटेगरी अभी चेंज कर सकते हैं सिक्सटीन्थ जून ट्वेंटी टू तक। अभी ये कैटेगरी जब आप चेंज करेंगे तो इसमें जो जनरल कैंडिडेट हैं वो कैटेगरी अपने चेंज करते हैं OBC, EWS, SC, ST में उनकी जो एक्चुअल कैटेगरी है उसमें अगर चेंज करते हैं तो उनका तो कोई पेमेंट नहीं देना होगा, लेकिन जो ओबीसी, एससी, एसटी कैंडिडेट हैं उनका जो एक्स्ट्रा पेमेंट है कैटेगरी का वो आपको अभी करना है अगर कैटेगरी चेंज कर रहे हैं तो। अगर किसी स्टूडेंट की कैटेगरी सेम है, उसने कैटेगरी सर्टिफिकेट सही अपलोड किया है तो उसको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। जो कैंडिडेट कैटेगरी चेंज कर रहे हैं वो अपना जो लेटेस्ट उनका कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो अपलोड करेंगे। अगर उनके पास कैटेगरी सर्टिफिकेट नहीं है या फिर कैटेगरी सर्टिफिकेट पुराना है तो इसमें एक सेल्फ डिक्लेरेशन का परफॉर्मा दिया गया है, उसको प्रिंट करके इसमें फ़ोटो वगैरह लगा के इसको फिल करके वो अपलोड कर दें सर्टिफिकेट की जगह। तो अगर आपने भी गलती से अपनी कैटेगरी गलती से फिल कर दी है नीट का application form फिल करते समय और।